कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। यूपी में कॉलेज और school में छात्राओं की मौत का सिलसिला बदसूर जारी है और इसे राजधानी भी अछूती नहीं है। राजधानी लखनऊ के एसआर कॉलेज और टीएस मिश्रा मेडिकल कॉलेज में छात्रों की मौत से सनसनी फैल गई थी। दोनों ही कॉलेज में हुए हादसे में एक बात समान रही थी, वो थी छत से फेंककर हत्या की। अब एक ऐसा ही मामला राम की नगर यानी Ayodhya से भी आया है, जहां सनबीम में पढ़ने वाली छात्रा के साथ भी ऐसा ही हादसा हुआ है। देखिए हमारी ये पूरी रिपोर्ट।
नहीं थम रहा कॉलेज में छात्रों की मौत का सिलसिला। एसआर ग्लोबल टीएस मिश्रा के बाद सनबीम स्कूल में हुआ हादसा। झूले से गिरने से आखिर कैसे हो गई मौत? दसवीं की छात्रा की हत्या की उलझी गुत्थी। यूपी में अब छात्राओं के लिए शिक्षा का मंदिर ही काल बनता जा रहा है। वो मंदिर जहां वो अपने भविष्य बनाने के लिए जाती हैं, आज वहां लगातार छात्राओं को मौत की नींद सुलाया जा रहा है। मालूम हो कि एसआर ग्लोबल कॉलेज की छात्रा की मौत की गुत्थी सुलझी नहीं थी कि लखनऊ में टीएस मेडिकल कॉलेज की एमबीबीएस छात्रा की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत होने का मामला सामने आया था। दोनों ही कॉलेज की बहुमंजिला इमारत से फेंक कर हत्या की बात सामने आ रही थी, लेकिन दोनों ही मामले की जांच में आज तक राज नहीं खुल पाए हैं। वहीं अब Ayodhya के सनबीम स्कूल में छात्रा की हत्या कर उसके भी शव को school की बहुमंजिला इमारत से फेंक दिया गया। तीनों ही मामले पर पुलिस ने गंभीर धाराओं में केस तो दर्ज किया, लेकिन इस हत्या के पीछे की गुत्थी आज तक नहीं सुलझी। तीनों ही मामले में पुलिस को जांच के दौरान कुछ ऐसे साक्ष्य भी मिले जिसको देखकर होश उड़ गए। उसके बावजूद पुलिस अब तक इस मामले पर राज का पर्दा नहीं उठा रही है, जिसको लेकर कानून व्यवस्था पर भी सवाल उठता खड़ा हो रहा है। अगर देखा जाए तो तीनों ही छात्राओं की हत्या मामले में एक ही दिन खास है, वो है शुक्रवार। आइए अब हम आपको बताते हैं कब हुई छात्राओं की कॉलेज में हत्या और कौन है उसका संचालक। 20 जनवरी को 13 साल की प्रिया राठौर को हॉस्टल परिसर में मौत की नींद सुला दिया गया। दिन शुक्रवार था जब इस छात्रा को कॉलेज की बहुमंजिला इमारत से फेंक कर उसकी हत्या कर दी गई। इस मामले पर पुलिस ने हत्या की धाराओं में मुकदमा दर्ज किया था, लेकिन दिन बीतते गए और फाइलें धूल खाने की ओर बढ़ती चली गईं। यह कॉलेज है बीजेपी एमएलसी पवन सिंह चौहान का। अब हम आते हैं टीएस मिश्रा मेडिकल कॉलेज की घटना पर। टीएस मिश्रा मेडिकल कॉलेज में भी शुक्रवार के दिन एमबीबीएस छात्रा की गर्ल्स हॉस्टल की बहुमंजिला इमारत से गिरकर संदिग्ध हालत में मौत का मामला सामने आया था।
बिहार के पटना की रहने वाली ये छात्रा हॉस्टल में रहकर एमबीबीएस की पढ़ाई कर रही थी। इस मामले पर भी पुलिस को जांच पड़ताल में कुछ ऐसे साक्ष्य हाथ लगे थे, क्योंकि छात्रा के कमरे की छानबीन हुई तो पुलिस के कान खड़े हो गए थे। पुलिस सूत्रों के मुताबिक कहा गया था छात्रा के कमरे से एक नोट मिला है। इसमें छात्रा ने कॉलेज स्टाफ के खिलाफ ऐसी बातें लिखी हैं जिसे सार्वजनिक होने से कॉलेज प्रबंधन के ऊपर तक के लोग जेल जा सकते हैं, लेकिन इस मामले पर भी कार्रवाई अब तक शून्य है। ये टीएस मिश्रा मेडिकल कॉलेज का संचालक है सतीश चंद्र मिश्रा। अब बात करते हैं Ayodhya के सनबीम स्कूल की, जहां पर दसवीं की छात्रा की गैंगरेप के बाद हत्या कर उसके शव को बहुमंजिला इमारत से फेंक दिया गया। इस school की भी घटना का दिन रहा है शुक्रवार। 26 मई को Ayodhya के सनबीम स्कूल में छात्रा की हत्या कर शव को बहुमंजिला इमारत से फेंका गया। पुलिस ने इस मामले पर भी गैंगरेप समेत अन्य गंभीर धाराओं में केस दर्ज किया है, लेकिन इस मामले पर जांच कर रहे इंस्पेक्टर समेत एसएसपी तक सिर्फ एक ही बात कहते नजर आ रहे हैं। अब आप कहेंगे वो बात क्या है? वो यह है कि जांच अभी जारी है।
स्कूलों में, कॉलेजों में बच्चे बच्चियाँ पढ़ने जाती हैं, लेकिन school परिसर में अगर उनकी हत्या कर दी जाए तो फिर परिवार भी अपने बच्चों को हॉस्टल में रखने से कतराने लगता है, क्योंकि अब school के हॉस्टलों में हत्याओं के मामले दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। हम बात कर रहे हैं इस वक्त जिस तरह से Ayodhya में एक दसवीं की छात्रा की गैंगरेप के बाद हत्या कर दी गई, उसके बाद से उस कॉलेज का मामला काफी गर्माता जा रहा है। इसके साथ ही जो पुरानी घटनाएं थी वो भी अब खुलने लगी हैं, क्योंकि जिस तरह से 20 जनवरी को एसआर ग्लोबल कॉलेज में 13 साल की छात्रा की हत्या कर दी गई थी, उस मामले में भी पुलिस ने हत्या की धाराओं में केस दर्ज किया था और मामले की तफ्तीश भी कर रही थी, लेकिन वो घटना की सुई अभी तक शून्य पर टिकी हुई है। इसके पीछे संदिग्ध कई बताए गए, लेकिन राज अब तक नहीं खुल पाया। वहीं दूसरी घटना की बात करें 18 फरवरी टीएस मिश्रा मेडिकल कॉलेज की, जहां पर एमबीबीएस छात्रा की मौत हुई थी। इस मामले में भी दावा किया गया था कि पुलिस को कई ऐसे साक्ष्य मिले हैं जिसके आधार पर school संचालक समेत स्टाफ के कई लोग जेल जाने की संभावना जताई गई थी, लेकिन उस मामले की फाइल भी बंद कर दी गई, या फिर यूं कहा जाए कि उस मामले में भी दिलचस्पी नहीं ली गई। लेकिन अब जो मामला आया 25 मई का, Ayodhya के सनबीम कॉलेज का, वहां पर भी एक दसवीं की छात्रा की हत्या करके उसके भी शव को बहुमंजिला इमारत से फेंका गया। तीनों ही स्कूलों की अगर घटना की बात करें तो तीनों में एक खास बात, दिन शुक्रवार और बहुमंजिला इमारत, क्योंकि बहुमंजिला इमारत से गिरते हुए का सीसीटीवी फुटेज सभी के पास है, लेकिन उसकी हत्या का राज किसी के पास नहीं है, या फिर यूं कहा जाए कि इन सभी मामलों में दिलचस्पी नहीं ली जा रही है, क्योंकि school के संचालकों का जो कनेक्शन है वो बड़े सफ़ेद पोस्ट नेताओं से भी बताया जा रहा है, जिसके कारण पुलिस मामले को गंभीरता से नहीं ले रही है। फिलहाल जिस तरीके से Ayodhya के सनबीम स्कूल का जो मामला है उसमें गैंगरेप की धाराओं में केस दर्ज किया गया है, क्योंकि गैंगरेप के बाद उसकी हत्या कर शव को बहुमंजिला इमारत से नीचे फेंक दिया गया। लेकिन सवाल उठता है, क्या हर school की तरह इस school का भी मामला दबा दिया जाएगा या फिर इस मामले में गिरफ्तारी की जाएगी? फिलहाल हर मामलों की तरह इस मामले में भी चाहे पुलिस अधिकारियों की बात की जाए या फिर जिम्मेदारों की बात की जाए, सब एक ही बात कहते नजर आ रहे हैं कि मामले में केवल जांच चल रही है। जांच में क्या कुछ सामने आया है इसको लेकर किसी ने कोई भी जवाब नहीं दिया है। लेकिन लोगों के बीच सवाल यही है, क्या छात्राओं के परिजन को इस मामले में इंसाफ मिलेगा या फिर वो भी इंसाफ को लेकर थक हार कर घर बैठ जाएंगे।
Ayodhya के सनबीम की घटना का राज हर कॉलेज की तरह सीसीटीवी में छुपा हुआ है। इस कॉलेज का भी पुलिस के हाथ एक सीसीटीवी लगा है, जिसमें छात्रा छत से गिरते हुए नजर आ रही है। लेकिन इस school के मामले पर एक बात खास नजर आई है, वो ये है कि सीसीटीवी में 10 मिनट का हिस्सा गायब है। अब सवाल उठता है कि आखिर ये 10 मिनट का हिस्सा कॉलेज की घटना से गायब क्यों है? इसके पीछे का राज क्या है? क्या Ayodhya के भी इस school में लगा दूसरी मंजिल पर कैमरा नहीं लगा था, या फिर इस स्थान पर लगा कैमरा खराब था, या फुटेज गायब कर दी गई? फिलहाल इस मामले पर कोई भी जिम्मेदार बोलने को तैयार नहीं है। अब सवाल उठता है कि सीसीटीवी का जो हिस्सा गायब है उसमें आखिर ऐसा क्या राज छिपा हुआ है? फिलहाल हर घटना की तरह इस घटना में भी पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज का डीवीआर जब्त कर लिया है। इसके साथ ही छात्रा का मोबाइल कब्जे में ले लिया है। लेकिन आखिर में फिर वही सवाल रह जाता है, क्या पुलिस इस मामले का खुलासा करेगी या फिर सभी मामलों की तरह इस मामले की फाइल भी केवल और केवल धूल खाएगी?
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार महिलाओं और युवतियों की सुरक्षा के दावे कर रहे हैं, लेकिन ये दावे school के अंदर ही खोखले किए जा रहे हैं, जहां पर दूर दराज से छात्राओं को school में भेजा जाता है पढ़ाई के लिए और उनके रहने के लिए school परिसर में बने हॉस्टल में रखा जाता है। लेकिन उन हॉस्टल में अब छात्राओं की हत्याओं के मामले भी सामने आ रहे हैं।
क्योंकि Ayodhya का सनबीम school है जहां पर वहां पर दसवीं की छात्रा की जिस तरह से हत्या की गई, हत्या के मामले में school के प्रबंधक समेत गेम टीचर के साथ कई और जो टीचर हैं उनके खिलाफ गंभीर धाराओं में केस दर्ज किया गया। हर school के मामले में इस मामले में एक बड़ी बात ये रही कि इसमें गैंगरेप की धाराओं का जिक्र किया गया और उसके बाद उसको मौत की नींद सुलाई गई। फिलहाल पुलिस को हर घटना की तरह इस घटना में भी सीसीटीवी फुटेज हाथ लगा है, जिसमें छात्रा बहुमंजिला इमारत से गिरती हुई नजर आ रही है। लेकिन बड़ी बात है कि आखिर हर स्कूलों की तरह इस school में भी कुछ चंद सीसीटीवी फुटेज के गायब हैं, जिसके राज अभी तक नहीं मिल पाए हैं। फिलहाल जिस तरह से बात की जाए, परिजन इस मामले को लेकर के भी लगातार सवाल उठा रहे हैं और न्याय की गुहार लगा रहे हैं। क्या इस मामले में भी उन्हें न्याय मिलेगा? क्योंकि सवाल उठता है कि school के संचालकों के खिलाफ केस तो दर्ज होता है, लेकिन कार्रवाई शून्य होती है। फिलहाल जो बात की जा रही है वो है अब school परिसर से जुड़ी हुई, क्योंकि पुरानी तस्वीर है एसआर ग्लोबल की, जहां पर के एमएलसी पवन सिंह चौहान, क्योंकि एसआर ग्लोबल कॉलेज में तेरह साल की बच्ची की हत्या का मामला दर्ज हुआ था और इस मामले में लगातार पुलिस को भी गुमराह किया जाता रहा। लेकिन जब पोस्टमार्टम हुआ तो उसमें कई खुलासे भी हुए थे, जिसमें उसके शरीर पर चोट के निशान समेत हड्डियों के टूटने की बात भी सामने आई थी। और इस मामले में जिस तरह से वार्डन समेत कई लोगों पर शक जाहिर किया जा रहा था और गिरफ्तारी की बात की जा रही थी, लेकिन गिरफ्तारी आज तक नहीं हुई। फिलहाल उसी तरीके से टीएस मिश्रा का भी इसी तरह का सवाल लगातार बरकरार है। लेकिन अब सनबीम school का जो मामला है, Ayodhya नगरी का जो मामला है, ये भी अब लोगों के बीच काफी सुर्खियों में बना हुआ है। लेकिन सवाल वही कि क्या इस मामले में खुलासा होगा, क्योंकि अधिकारी भी अभी इस मामले में कुछ खास बोलने को तैयार नहीं है, क्योंकि ये मामला Ayodhya से जुड़ा हुआ है और एक छात्रा की हत्या और गैंगरेप से जुड़ा हुआ है। फिलहाल इस मामले में जिस तरह से school संचालक समेत जो अन्य टीचर हैं उनके खिलाफ जो मुकदमा दर्ज हुआ है, क्या इस मामले में गिरफ्तारी होगी या फिर केवल इसी तरह जांच चलते हुए फाइल धूल खाने लगेगी। वीडियो जर्नलिस्ट विजय कुमार के साथ मोहम्मद कलीम, Prime TV lucknow.
हमारी इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।